नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। मैं आप सभी लोगों के लिए railway group D RRB NTPC के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ। ये क्वेश्चन पिछले दस वर्षों से बार बार रिपीट हो रहे हैं, इसलिए मैं सारा क्वेश्चन कलेक्ट करके लेकर आया हूँ आप सभी लोगों के लिए। जो भी हमारे फ्रेंड्स हैं चैनल पर नया है, प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए। लेटेस्ट वीडियो जब भी अपलोडेड हो आप तक पहुँच पाए। चलिए दोस्तों, बिना टाइम को जाहिर किए क्वेश्चन को शुरू करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, शुद्ध जल कैसा होता है दोस्तों? शुद्ध जल उदासीन यानी कि कलरलेस होता है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर टू है हमारा, भारी जल का अणुभार कितना होता है दोस्तों? दोस्तों भारी जल का अणुभार बीस होता है दोस्तों। दोस्तों इस, इसके थोड़ा डिटेल में जानेंगे हम। भारी जल यानी कि सामान्य जल जो एच टू ओ होता है, ठीक है, उसका अणुभार अठारह होता है दोस्तों। और भारी जल जिसका डी टी ओ कहते हैं उसका अणुभार बीस होता है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस प्रकार का जल साबुन के साथ फेन नहीं उत्पन्न करता है दोस्तों? दो, दोस्तों किस प्रकार का जल साबुन के साथ झाग नहीं उत्पन्न करता है? हार्ड वाटर, कठोर जल दोस्तों साबुन के साथ झाग उत्पन्न नहीं करता दोस्तों। हार्ड वाटर जिसमें खनिज लवणों की अधिक अधिकता होने, इसमें कैल्शियम मैग्नीज के बाइकार्बोनेट और कार्बोनेट रहता है, जिससे झाग उत्पन्न नहीं होता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जल की अस्थायी कठोरता के क्या कारण है? दोस्तों जल की अस्थायी कठोरता के कैल्शियम और मैग्नीज के क्लोराइड तथा सल्फेट होने के कारण, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जल का अणुभार कितना होता है दोस्तों? जल का अणुभार अठारह, जैसे कि मैंने फर्स्ट क्वेश्चन बताया था कि एच टू ओ जो सामान्य है इसका जल का अणुभार अठारह होता है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सिक्स नंबर, जल की अस्थायी कठोरता दूर करने की भौतिक विधि कौन है? दोस्तों जल की अस्थायी कठोरता दूर करने की दूर करने की जल को उबालने से दोस्तों हार्ड वाटर जो कि उसका कठोरता दूर हो जाता है और वो पीने लायक हो जाता है तो ठीक है। सेवेंथ नंबर क्वेश्चन है हमारा, आग बुझाने में कौन सी गैस प्रयोग की जाती है दोस्तों? आग बुझाने में कार्बन डाइऑक्साइड प्रयोग की जाती है दोस्तों। दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड जो आग को बुझाता है, आग को तीन प्रकार की ज़रूरतें होती है आग को आग को जलने के लिए दोस्तों, ठीक है। जैसे कि आग जहाँ लगता है वहाँ जगह क्या है, मटेरियल किस टाइप का है, ठीक है, वहाँ टेम्परेचर कितना है और वहाँ पे हवा है कि नहीं है। ये तीन चीज़ों से दोस्तों आग बहुत तेज़ फैलता है और ये तीनों चीज़ों को टेम्परेचर, हवा को कार्बन डाइऑक्साइड रोकता है, इसलिए आग बुझ जाता है। तो आग बुझाने का मुख्य जो है कार्बन डाइऑक्साइड से आग बुझाया जा सकता है, ठीक है दोस्तों। एट नंबर क्वेश्चन है हमारा, गोबर गैस का प्रमुख घटक कौन है? दोस्तों गोबर गैस का प्रमुख घटक मीथेन है। मीथेन दोस्तों जिसको हम गोबर बायोगैस भी कहते हैं, मीथेन सेवन गो बायोगैस में fifty to seventy five percent होता है और उसके बाद हाइड्रोकार्बन होता है दोस्तों, ठीक है। हाइड्रोकार्बन जलने के लिए मदद करता है और जो कि ये बायोलॉजिकल प्रोसेस के थ्रू तैयार होता है, तो इसलिए गोबर गैस का मुख्य प्रमुख घटक मीथेन होता है दोस्तों, सी एच फोर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा, आग जलाने में सहायक कौन गैस होती है? दोस्तों आग जलाने में सहायक ऑक्सीजन गैस होती है। दोस्तों ऑक्सीजन अकेले आग को नहीं जलाता है, ऑक्सीजन के साथ फ्यूल और हीट दोनों मौजूद हो तभी आग जलाने में सहायता है। इसमें से कोई भी अगर आ, साथ नहीं है तो आग नहीं जलेगा दोस्तों। आग जलाने के लिए ऑक्सीजन, हीट प्लस फ्यूल होना जरूरी है। क्वेश्चन नंबर टेन है हमारा, वायुयान के टायरों में कौन सी गैस भरी जाती है? दोस्तों वायुयान के टायरों में हीलियम गैस को फिल किया जाता है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, रेफ्रिजरेटर में जल को ठंडा करने के लिए कौन सी गैस प्रयोग की जाती है? दोस्तों रेफ्रिजरेटर में जो जल जो हम पानी रखते हैं उसको ठंडा करने के लिए अमोनिया का अमोनिया गैस का यूज किया जाता है दोस्तों, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है हमारा, मोटर वाहनों के धुएं से निकलने वाली विषैली गैस कौन सी होती है? दोस्तों मोटर गैस जो हमारा आजकल व्हीकल जो चलते हैं, गाड़ी चलते हैं, उनमें से जो प्रदूषण होता है उसमें कार्बन मोनोऑक्साइड होता है दोस्तों, ठीक है। चमगादड़ अंधेरे में कैसे गमन करता है? दोस्तों चमगादड़ अंधेरे में कैसे घूमता है और शिकार कर, शिकार करता है? पराश्रव्य तरंग के कारण, पराश्रव्य यानी कि अल्ट्रासाउंड वेव वेव होता है उस, उसके कारण साउंड वेव जिसका फ्रीक्वेंसी बहुत तेज होता है, जो इंसानों को सुनाई देता है, चमगादड़ को सुनाई देता है, उससे वो गमन करने में सक्षम होता है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, खतरे के निशान के लिए लाल रंग का प्रयोग क्यों क्यों किया जाता है? दोस्तों खतरे के निशान के लिए लाल रंग का प्रयोग इसलिए किया जाता है क्योंकि लाल रंग का जो बहुत दूर तक दिखाई देता है, इसलिए लाल रंग का उपयोग किया जाता है दोस्तों, ठीक है। द्रव में अंशित डूबी हुई सीधी छड़ टेढ़ी दिखाई क्यों देती है? दोस्तों द्रव में अंशित डूबी हुई सीधी छड़ टेढ़ी इसलिए दिखाई देती है प्रकाश का अपवर्तन दोस्तों रिफ्रैक्शन के कारण, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सिक्सटी नंबर, जल से भरे बर्तन में पड़ा हुआ सिक्का उठा हुआ क्यों दिखता है? दोस्तों ये भी रिफ्रैक्शन कारण, प्रकाश के अपवर्तन के कारण, ठीक है। बच्चों एवं स्त्रियों की आवाज़ क्यों पतली होती है? दोस्तों बच्चों एवं स्त्रियों की आवाज़ तारत्व अधिक होने के कारण पतली दिखाई देती है, पतली सुनाई देती है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अठारह नंबर, चंद्रमा के धरातल पर दो व्यक्ति एक दूसरे की बात नहीं सुन पाते, क्यों? वायुमंडल न होने का दोस्तों, एटमॉस्फेयर ना होने के कारण वहाँ पे एक दूसरे की आवाज़ नहीं सुनाई देती है दोस्तों, ठीक है। मिट्टी के तेल से बनने वाली गैसीय ईंधन को क्या कहते हैं दोस्तों? मिट्टी के तेल से बनने वाले गैसीय ईंधन को तेल गैस कहते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी हमारा, भाप अंगार गैस किसका मिश्रण होता है दोस्तों? भाप अंगार गैस कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का होता है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पेट्रोल की खोज सबसे पहले किसने की थी? दोस्तों पेट्रोल की खोज सबसे पहले कोलोनिल कोनोलेल एडविन ड्रेक ने की थी, जो कि अट्ठारह सौ उनसठ ईस्वी में हुआ था, ठीक है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू हमारा, सर्वोत्तम किस्म का कोयला का क्या नाम है? दोस्तों सर्वोत्तम किस्म के कोयला का नाम एंथ्रासाइट होता है दोस्तों, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री हमारा, भविष्य का ईंधन किसे कहते हैं? दोस्तों भविष्य का ईंधन हाइड्रोजन को कहते हैं दोस्तों। हाइड्रोजन में बहुत ज़्यादा क्षमता है ईंधन पैदा करने के लिए, इसलिए हाइड्रोजन का भविष्य में ईंधन तैयार करने की कहते हैं हमको, भविष्य का ईंधन हाइड्रोजन को ही कहते हैं। गैसोहोल किसका मिश्रण होता है? दोस्तों गैसोहोल पेट्रोल तथा अल्कोहल का मिश्रण होता है दोस्तों, ठीक है। कोयले को हवा की अनुपस्थिति में जलाने पर क्या प्राप्त होता है दोस्तों? कोक प्राप्त होता है दोस्तों। कच्चा कोयला को हम अगर ग्राउंड में अगर उसको पकाते हैं तो पकने के बाद जो कोयला तैयार होता है उसको कोक कहते हैं दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी सिक्स नंबर, प्रकाश वर्ग किस भौतिक राशि का मात्रक है? दोस्तों प्रकाश वर्ग लाइट ईयर का एसआई यूनिट क्या होता है दोस्तों? दूरी, डिस्टेंस होता है, ठीक है। पारसेक किस भौतिक राशि का मात्रक है? दोस्तों पारसेक दूरी का मात्रक है, ठीक है, दूरी मतलब डिस्टेंस का, ठीक है। कार्य का मात्रक क्या होता है दोस्तों? कार्य का मात्रक जूल होता है दोस्तों। पारसेक में एक चीज़ मैं और बता दूं, डिस्टेंस किलोमीटर वगैरह पारसेक से ही मापा जाता है, इसीलिए इसका ऐसा यूनिट दूरी कहलाता है, डिस्टेंस कहलाता है, ठीक है। कार्य का मात्रक क्या होता है दोस्तों? कार्य का मात्रक जूल होता है, ठीक है। ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन हमारा, ध्वनि की तीव्रता का मात्रक क्या होता है? दोस्तों ध्वनि की तीव्रता का, ध्वनि यानी कि साउंड का ऐसा यूनिट डेसिबल होता है, ठीक है। समुद्र गति का प्रयोग, सॉरी, समुद्र गति का मात्रक क्या होता है दोस्तों? समुद्र गति का मात्रक नाट यानी नॉटिकल माइल होता है, ठीक है दोस्तों। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, बेल आइकन पर कीजिए, लेटेस्ट वीडियो जब भी अपलोड हो आप तक पहुँच। दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।